Pro Kabaddi season 10 में टोटल 112 मैचेस कंप्लीट हो चुके हैं। आज Kolkata Leg का पहला दिन था। पहला मुकाबला Gujarat Giants and Bengal Warriors के बीच में खेला गया, जहां पे गुजरात की टीम ने इजीली बंगाल वॉरियर्स को हरा दिया। एंड दूसरा मुकाबला भी वन साइडेड था, जहां पे Haryana Steelers की टीम ने हरा दिया UP Yoddhas को, वो भी बहुत बड़े मार्जिन से 16 पॉइंट से मुकाबला जीत चुकी है। गुजरात एंड Haryana Steelers के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है, प्लेऑफ के करीब पहुंच चुकी है। वहीं पे बंगाल वॉरियर्स के लिए अब दिक्कत होगी। बाकी टीम्स का क्या सिनेरियो है, तीन टीम्स क्वालिफाई कर चुकी है एंड दो टीम्स बाहर हो चुकी है। आइए इस वीडियो में प्रो कबड्डी के पॉइंट्स टेबल पे फटाफट नजर डाल लेते हैं। शुरुआत करते हैं नंबर 12 के साथ। तो नंबर 12 पे तेलुगु टाइटंस की टीम है। तेलुगु टाइटंस की टीम प्लेऑफ के रेस से एलिमिनेट हो चुकी है। इन्होंने 18 मैचेस खेले, दो मुकाबला जीती है, 16 मुकाबला हारी है, 16 पॉइंट्स के साथ इनका स्कोर डिफरेंस माइनस 214 का चल रहा है। एंड तेलुगु टाइटंस की टीम नेक्स्ट मुकाबला खेलेगी बंगाल वॉरियर्स के अगेंस्ट, वो भी कल के दिन। तो तेलुगु टाइटंस के चार मुकाबले बचे हुए, वही इनको अब कंप्लीट करने हैं। नंबर 11 की बात की जाए तो नंबर 11 पे UP Yoddhas की टीम है। आज के दिन बड़े बड़े खिलाड़ियों के अगेंस्ट खेली, लेकिन सेकंड हाफ में काफ़ी अच्छा खेला, लेकिन तभी भी सोलह पॉइंट्स के मार्जिन से हार गई। इन्होंने 19 मैचेस खेले, चार मुकाबला जीती है, 14 मुकाबला हारी है, एक मुकाबला टाई गया 29 पॉइंट्स के साथ। इनका स्कोर डिफरेंस माइनस सेवनटीन का चल रहा है। एंड UP Yoddhas की टीम अपना नेक्स्ट मुकाबला खेलेगी जयपुर पिंक पैंथर्स के अगेंस्ट। नंबर 10 की बात की जाए तो नंबर 10 पे यू मुंबा की टीम है। यू मुंबा की टीम ने 18 मैचेस खेले, 6 मुकाबला जीती है, 10 मुकाबला हारी है, दो मुकाबले टाई गए 41 पॉइंट्स के साथ। इनका स्कोर डिफरेंस माइनस फोर्टी का चल रहा है। एंड you Mumba की टीम अपना नेक्स्ट मुकाबला पटना पायरेट्स के अगेंस्ट खेलेगी, वो भी कल के दिन। ये मुकाबला अगर यू मुंबा की टीम हार जाती है तो यू मुंबा की टीम ऑफिशियली प्लेऑफ के रेस से बाहर हो जाएगी एंड ये मुकाबला जीतेगी तो प्लेऑफ की रेस में मेंटेन रहेगी, लेकिन आने वाले दिनों के बाद बाहर हो ही जाएगी। लेकिन अभी भी बरकरार रहने के लिए इनको ये मुकाबला जीतना होगा। वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, Dabang Delhi की टीम क्वालिफाई कर चुकी है एंड मैच शुरू होने से दो घंटे पहले मैंने आपको बता दिया था कि आज का मुकाबला अगर बंगाल वॉरियर्स की टीम हार जाती है या फिर टाई कर देती है तो Dabang Delhi की टीम ऑटोमेटिकली क्वालिफाई कर जाएगी प्लेऑफ्स के लिए। एंड ऐसी प्लेऑफ के रिगार्डिंग जो भी आंकड़े एंड सिनेरियो निकल के आते हैं वो यहाँ पे हम सबसे पहले टेलीग्राम पे शेयर कर रहे हैं। तो प्लेऑफ आने वाले कबड्डी के जो भी अपडेट्स होते हैं वो हम सबसे पहले शेयर कर रहे हैं, तो आपको कुछ नहीं करना है, टेलीग्राम पे जाके at the rate sports news seven search करके ज्वाइन कर लेना है। नंबर नौ की बात की जाए तो नंबर नौ पे बंगाल वॉरियर्स की टीम है। Kolkata Leg यानी कि अपने होम लेग के पहला दिन इतना भी अच्छा इनका शुरुआत नहीं हुआ। अठारह मैचेस खेलिए, सात मुकाबला जीती है, नौ मुकाबला हारी है, दो मुकाबले टाई गए, 44 पॉइंट्स के साथ इनका स्कोर डिफरेंस माइनस थर्टी फाइव का चल रहा है। एंड बंगाल की टीम कल के दिन फिर से एक्शन में देखने को मिल जाएगी। इनका मुकाबला होगा तेलुगु टाइटंस के अगेंस्ट। अभी देखा जाए तो क्वालिफिकेशन का जो क्राइटेरिया है वो यहाँ पे मिनिमम 65 पॉइंट्स तक आ चुका है। आज के दिन बंगाल की टीम हारी जिससे 65 तक हो चुका है। तो बंगाल को अभी सभी मुकाबले जीतने हो गए तो 64 पॉइंट्स तक पहुंच पाएगी। एंड सभी जीतने के बाद बाकी टीम्स पे भी यहाँ पे इनका डिपेंडेंसी होगा कि बाकी टीम्स के कितने पॉइंट्स होते। अभी फिलहाल इनको सभी मैचेस जीतने होंगे। अगर मुकाबला हारी फिर यहाँ पे इनके क्वालिफिकेशन के जो चांसेस है वो यहाँ पे और भी ज्यादा कम हो जाएंगे। नंबर आठ की बात की जाए तो नंबर आठ पे तमिल थलावास की टीम है। तमिल थलावास की टीम ने 19 मैचेस खेले, आठ मुकाबला जीती है, 11 मुकाबला हारी है। 45 पॉइंट्स के साथ इनका स्कोर डिफरेंस प्लस 24 का चल रहा है। तमिल थलावास की टीम अपना नेक्स्ट मुकाबला पुनेरी पल्टन के अगेंस्ट खेलेगी। इनके तीन मुकाबले बचे हुए, तीनों मुकाबला जीतेगी तो 60 पॉइंट्स तक पहुंच पाएगी। एंड 60 पॉइंट से क्वालिफिकेशन के लिए मतलब कि पॉइंट्स कम पड़ रहे, लेकिन इनको अभी फिलहाल अपने तीनों मुकाबले जीतने होंगे। बाकी टीम्स पे यहाँ पे देखा जाएगा कि बाकी टीम्स कैसा खेल रही है। अगर बाकी टॉप की टीम्स भी लगातार मैचेस हारेगी तो जी हाँ, आप 60 पॉइंट से क्वालिफाई कर सकते हो, लेकिन अगर आप मुकाबला हारे फिर यहाँ पे प्लेऑफ के रेस से आप बाहर हो जाओगे। नंबर सात की बात की जाए तो नंबर सात पे बेंगलुरु बुल्स की टीम है। बेंगलुरु बुल्स की टीम ने 19 मैचेस खेले, सात मुकाबला जीती है, 10 मुकाबला हारी है, दो मुकाबले टाई गए। 48 पॉइंट्स के साथ स्कोर डिफरेंस इनका माइनस फिफ्टी वन का चल रहा है। एंड बेंगलोर की टीम अपना नेक्स्ट मुकाबला खेलेगी गुजरात जायंट्स के अगेंस्ट। देखा जाए तो इनके तीन मुकाबले बचे हुए, तीनों मुकाबले जीत के 63 पॉइंट्स तक आप पहुंच सकते हो। एंड हाँ, अभी फिलहाल 63 पॉइंट से क्वालिफाई करना पॉसिबल है, because यहाँ पे अभी फिलहाल का जो मिनिमम क्राइटेरिया है वो यहाँ पे 65 पॉइंट्स है। एंड जैसी बंगाल की टीम और मैचेस हारेगी तो पॉइंट्स और भी ज्यादा डिक्रीज होगा। तो अभी फिलहाल बेंगलुरु बुल्स को यही देखना है कि तीनों मुकाबले कैसे भी करके जीते। अब यहाँ पे टॉप सिक्स टीम्स की तरफ बढ़ते हैं। नंबर छह की बात की जाए तो नंबर छह पे पटना पायरेट्स की टीम है। पटना पायरेट्स का रैंक डाउन हुआ है, कल तक नंबर चार पे थी एंड अब नंबर छह पे आ चुकी है। पटना पायरेट्स की टीम ने 19 मैचेस खेले, 9 मुकाबला जीती है, 7 मुकाबला हारी है, 3 मुकाबले टाई गए। 58 पॉइंट्स के साथ इनका स्कोर डिफरेंस प्लस 34 का चल रहा है। कल के दिन पटना पायरेट्स की टीम अपना बीसवां मुकाबला खेलेगी यू मुंबा के अगेंस्ट एंड ये मुकाबला जीत जाती है तो जी हाँ, पटना पायरेट्स की टीम 99% क्वालिफाई कर जाएगी। तो इनके लिए ये मुकाबला बहुत ही जरूरी है जीतना। वैसे तो तेलुगु टाइटंस के खिलाफ भी एक मुकाबला बचा हुआ है तो पटना की टीम ज्यादा टेंशन में नहीं होगी, लेकिन अभी भी यू मुंबा के अगेंस्ट आप जीत जाते हो तो क्वालिफिकेशन ऑलमोस्ट आपका क्लियर हो जाएगा। अगर यू मुंबा की टीम जीत के पटना को हरा दी फिर दिक्कत हो सकता है। नंबर पांच की बात की जाए तो नंबर पांच पे आ चुकी है Haryana Steelers की टीम। आज के दिन एक बहुत ही अच्छे तरीके से जीता, छठवें रैंक से अब आ चुकी है पांचवें रैंक पे। Haryana Steelers की टीम ने 18 मैचेस खेले, 11 मुकाबला जीती है, 6 मुकाबला हारी है, एक मुकाबला टाई किए 60 पॉइंट्स के साथ इनका स्कोर डिफरेंस प्लस थ्री का चल रहा है। Haryana Steelers का नेक्स्ट मुकाबला होगा पटना पायरेट्स के खिलाफ एंड Haryana Steelers को देखा जाए तो सिर्फ पांच पॉइंट्स और चाहिए क्वालिफाई करने के लिए, एक मुकाबला जीतिए एंड क्वालिफाई कर जाइए। एंड Haryana Steelers के जो चारों मुकाबले हैं वो अपने घर पे खेलेगी एंड इनका मुकाबला पटना पायरेट्स के खिलाफ होगा सबसे पहले। एंड मुझे लगता है कि हरियाणा की टीम 100% क्वालिफाई कर जाएगी, अपने घर पे एक मुकाबला तो आराम से जीतेगी ही, तो हरियाणा को आप मान लो कि क्वालिफाई करने वाली है। नंबर चार की बात की जाए तो नंबर चार पे गुजरात जायंट्स की टीम आ चुकी है। आज का मुकाबला जीत के इनका भी रैंक अप हुआ है। गुजरात जायंट्स की टीम ने 19 मैचेस खेले, 11 मुकाबला जीती है, 8 मुकाबला हारी है, 60 पॉइंट्स के साथ इनका स्कोर डिफरेंस प्लस ट्वेल्व का चल रहा है। गुजरात जायंट्स की टीम अपना नेक्स्ट मुकाबला खेलेगी बेंगलुरु बुल्स के अगेंस्ट। एंड देखा जाए तो ऑलमोस्ट ये भी क्वालिफाई कर ही चुकी है, एक मुकाबला और जीतना है ऑफिशियली क्वालिफाई करने के लिए। तीन मुकाबले बचे हुए हैं एंड मुझे लगता है कि अपने बचे हुए तीन मुकाबले में से एक मुकाबला तो जीत ही जाएगी। एंड गुजरात की टीम भी ऑलमोस्ट प्लेऑफ का टिकट कटवा चुकी है एंड अभी फिलहाल चौथे रैंक पे है। टॉप थ्री टीम्स की तरफ बढ़े इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आपको प्रो कबड्डी के मैचेस के प्रेडिक्शन चाहिए तो आप Raja cricket analyst Telegram channel को चेकआउट कर सकते हो। वहां पे आपको प्रो कबड्डी के मैचेस के प्रेडिक्शन देखने को मिल जाएंगे एंड साथ ही में क्रिकेट के भी प्रेडिक्शन चल रहे हैं। अभी एस ए ट्वेंटी का फाइनल आने वाला है, ICC under nineteen world cup का भी फाइनल आने वाला है एंड जो भी बड़े टी ट्वेंटी लीग्स आएंगे उसके आपको toss prediction and match prediction देखने को मिल जाएंगे। अभी फिलहाल आप पीकेएल के प्रेडिक्शन के मजे ले सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक कीजिए एंड फटाफट Raja cricket analyst Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। नंबर तीन की बात की जाए तो नंबर तीन पे दबंग दिल्ली की टीम है। दबंग दिल्ली की टीम आज क्वालिफाई कर चुकी है बंगाल वॉरियर्स की वजह से, because Bengal warriors की टीम आज का मुकाबला हार गई। इन्होंने 20 मुकाबले खेले, 11 मुकाबला जीती है, 6 मुकाबला हारी है, तीन मुकाबले टाई किए, 69 पॉइंट्स के साथ इनका स्कोर डिफरेंस प्लस 43 का चल रहा है। दबंग दिल्ली की टीम अपना नेक्स्ट मुकाबला तमिल थलावास के अगेंस्ट खेलेगी एंड इनके लिए अभी यही है कि दो मुकाबले बचे हुए, दोनों मुकाबले जीत जाइए, क्या पता आप टॉप टू में क्वालिफाई कर जाओ या फिर इन बचे हुए दो मुकाबले में आप एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हो, नए नए कॉम्बिनेशन ट्राई कर सकते हो। तो यही चीज अभी दबंग दिल्ली की टीम अपने बचे हुए दो मुकाबले में करते हुए दिख जाएगी। नंबर दो की बात की जाए तो नंबर दो पे पुनेरी पलटन की टीम है। पुनेरी पलटन की टीम ने अठारह मैचेस खेले, तेरह मुकाबला जीती है, दो मुकाबला हारी है, तीन मुकाबला टाई है 76 पॉइंट्स के साथ। इनका जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे प्लस दो सौ छह का चल रहा है। पुनेरी पलटन की टीम अपना नेक्स्ट मुकाबला तमिल थलावास के अगेंस्ट खेलेगी एंड अगर ये मुकाबला जीत जाती है तो सेमीफाइनल का टिकट डायरेक्टली पुनेरी पलटन की टीम कटवा लेगी। एंड अभी फिलहाल 81 पॉइंट्स आप 100% सेमीफाइनल का मैचेस खेलोगे तो पुणे को अपने बचे हुए चार मुकाबले में से सिर्फ एक मुकाबला और जीतना है सेमीफाइनल का टिकट कटवाने के लिए। एंड नंबर एक की बात की जाए तो defending champion Jaipur Pink Panthers की टीम अभी नंबर एक पे है। इन्होंने 19 मैचेस खेले, 13 मुकाबला जीती है, तीन मुकाबला हारी है, तीन मुकाबले टाई गए 77 पॉइंट्स के साथ इनका स्कोर डिफरेंस प्लस 88 का चल रहा है। जयपुर की टीम अपना नेक्स्ट मुकाबला UP Yoddhas के अगेंस्ट खेलते हुए दिख जाएगी। एंड देखा जाए तो जयपुर की टीम भी ऑलमोस्ट क्वालिफाई कर ही चुकी है सेमीफाइनल के लिए, तीन पॉइंट्स और चाहिए तो यूपी के खिलाफ टाई करवा दो या फिर यूपी के खिलाफ यहाँ पे आप जीत जाओ तो आप सेमीफाइनल डायरेक्ट क्वालिफाई कर जाओगे। तीन मुकाबले बचे हुए, तीनों मुकाबले आप एक एक पॉइंट से हार भी जाते हो तभी भी आप क्वालिफाई कर जाओगे सेमीफाइनल्स के लिए, या फिर दबंग दिल्ली की टीम एक मुकाबला हार जाए तभी भी आप सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाओगे। तो ये है pro kabaddi Season 10 का पॉइंट्स टेबल 112 मैचेस कंप्लीट होने के बाद, जहां पे जयपुर की टीम टॉप पे, तेलुगु टाइटंस की टीम बॉटम पे। आपकी फेवरेट टीम अभी पॉइंट्स टेबल पे कौन से रैंक पे है कमेंट करके जरूर बताएगा। कल है बंगाल लेग का दूसरा दिन, दो धमाकेदार मैचेस हो गए। पहला मुकाबला पटना पायरेट्स की टीम यू मुंबा के अगेंस्ट भिड़ेगी, दूसरे मुकाबले में बंगाल की टीम तेलुगु टाइटंस के अगेंस्ट भिड़ेगी। पटना की टीम जीती तो ऑलमोस्ट क्वालिफाई कर जाएगी, यू मुंबा की टीम हारी तो प्लेऑफ की रेस से ऑफिशियली बाहर हो जाएगी। बंगाल की टीम भी मुकाबला हारी तो ऑलमोस्ट बाहर हो जाएगी, ऑफिशियल नहीं होगी, ऑलमोस्ट प्लेऑफ की रेस से बाहर हो जाएगी। तेलुगु की टीम तो बाहर हो ही चुकी है। तो आपको क्या लगता है दोनों मैचेस कौन सी टीम जीतेगी, कमेंट करके जरूर बताएगा। एंड प्लेऑफ का शेड्यूल आपने अभी तक चेकआउट नहीं किया तो फटाफट चेकआउट कर लीजिए। टॉप रेडर्स Top Defenders का वीडियो भी हमने बना दिया है, चैनल पे आपको देखने को मिल जाएगा, आप चेकआउट कर सकते हो। तब तक मैं मिलता हूँ ऐसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks for watching.